मैं आपको गेम टेस्टिंग का कुछ डेटा दिखाता हूँ, जितने भी गेम मैंने टेस्ट करें हैं, सब 27 डिग्री सेल्सियस रूम तेंपरेचर में टेस्ट किया है, तो सबसे पहला जो गेम टेस्ट करा, मैंने वो गेम टेस्ट करा, हाई और वेरी हाई सेटिंग का कॉंबिनेशन रखा था, डेरेक्स डेस्ट किया, और 60 fps एवरेज मुझे मिला, गेम बहुत ज़्यादा एंजॉयबल था, और यह जो ग्राफिक कार्ड है, और 25 fps पुश कर सकत है, अगर इसको थोड़ी से एक्स्टा रेम मिल जाया तो, नेक्स्ट गेम मैंने टेस्ट किया, फॉल गाइस बहुत ज़्यादा एंजॉयबल लगा मुझे यह गेम, तो इसको मैंने टेस्ट किया था, मीडियम सेटिंग पे, हाफ टेक्च्चर पे, 60 fps मुझे मिल गए, काफ गेम में टेस्ट किया, एसफल्ट 8 इसको हाई सेटिंग पे टेस्ट किया था, इस तरह के गेम इस लैप्टाप पे बहुत बढ़िया तरीके से खेले आ सकते हैं, बहुत एंजॉयबल होते है, 60 fps इसमें मुझे मिल गए आराम से, और आप भी एंजॉयब कर सकते हो, 60 fps, फिर मैंने वैलोरेंट टेस्ट किया, उल्नों के लिए जिल्नों को e-sport गेम खेल ले रहते हैं, तो मीडियम सेटिंग पर मैंने इसे टेस्ट किया, डेर सो एप्रॉक्स fps मुझे मिल गए, और आप भी इस गेम को काफी एंजॉयब कर सकते हो, बलकि इसके हाई रिफ्रेश रेट का मज़ा ले सकते हो, अगर आप हाई हर्ट का मॉनिटर, HDMI के थरू कनेक्ट करते हो, इसका तो डिस्प्ले 60 हर्ट है, तो मैक्सिमिन 60 fps यह दिखा पाएगा, कहीं-कहीं पर fps डॉप हो रहे थे, वो लैप्टॉप का इशू नहीं था, वो सर्वर का इशू होता है, वेलोरें है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है लैप्टॉप में, थर्मल्स के मामले में,